तो आज मैं आप लोग के लिए लेकी आई हूँ बहुत ही इंपोर्टन्ट टॉपिक जिसके बाइड में लास्ट वीडियो में आप लोग को कहा था कि मैं आप लोग को कुछ टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी कि कैसे थियूरी टेस्ट जो है ना वो ड्राविंग का यूके मे अपने फर्स टाइम में पास करना है तो उसके लिए आप लोग ने मेरी वीडियो को लास्ट देखना है तो सबसे पहले थ्री में तिंग्स होती है इसमें जो आप लोग के पास ड्राविंग टेस्ट के प्रोसेस के लिए तो सबसे पहले आप लोग के पास जो है ना वो पर तो प्रविजियर लाइसंस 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 आ सकते हैं और इस जो प्रवियन लाइसेंस होता है जो ओनलाइन आपने अप्लाइ करना है तो इसकी अप्लिकेशन का लिंक मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो अगर आपने से कोई ओनलाइन प्रवियन लाइसेंस के लिए अप्लाइ करना चाहता है तो वो इस इससे नेक्स टेप आता है कि आप लोगों ने जो है ना वो त्यारी कैसे करनी है थी टेस्ट की तो इसके लिए पहले जो है ना वो ड्राविंग थीरी टेस्ट 4-1 की टवाली वो एप डाउलोड कर लेनी है और इस एप का लिंक जो है ना वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे द होते हैं मोझा होते हैं और ये तक्रिबakend 4-99 पॉंच की जो है ना वो यह कि सारे जो कुस्तन नोक होते हैं और इसके को कुछ होते हैं वो अन लोक करने होते हैं तो mcqs जो होते हैं वो तकरीबन इस जो एप है इसमें जो होने है वो क्वेस्टन होते हैं mcqs है वो 774 हैं और इसमें सारे mcqs आप लोग ने one by one करने हैं उसके बाद आप लोग ने mock test start करने हैं तो सबसे पहले practice region question में जाना है तो यह सारे category के question आगे हैं जैसे कि मैंने आप लोग को पहले बताया तो इसमें जो कुछ questions होते हैं वो locked होते हैं यह सारे lock हैं तो इसके लिए आपको पहले payment करनी पड़ेगी तो मैंने अपने मुबाइल में यह app purchase की हुई थी इस वज़ा से जो है ना वो मैंने इसकी तियारी करके यहां से test दे दिया तो आप लोग ने इस app को purchase कर लेने तो जो आपने category पहले करनी है उस पर आपने क्लिक करने है फिर start तो यह question start हो गया है तो ऐसे आपने one by one करके यह question यह variable होते है आप लोग खुद select कर सकते हैं आप लोग 10 10 करना चाहते हैं यह 20 करना चाहते हैं 30 करना चाहते हैं यह all question आप करना चाहते हैं तो वह आप लोग ने खुद ही select कर लेना है कि कितने आप लोग जो है ना वो one by one कित और उसके बाद जो है जब आप लोगे 774 सारे question जो है वो बिल्कुल totally आप लोगको अच्छी तरह से आगे फिर आप लोगोंने जो है वो इसके mock test start कर देने हैं तो mock test होता है इसमें बिल्कुल वैसे ही बताया होता है कि 57 minute आपको दिये जाने है और 50 में से 43 वाला pass होगा और 50 questions जो होते हैं वो total होते हैं तो इस तरह यह mock test आप लोगने start कर लेने हैं यह देखे जैसे ही आप लोग start करेंगे तो timing उपर start हो जाएगी अगर आप लोग voice over करना चाते हैं यांकि voice भी सुनना चाते हैं यह क्या लिखा हो है तो यहां पर आप click कर सकते हैं तो यह option जो होता है वो exam में भी होता है और next अगर आप कोई tough लग रहा है आप उसको flag लगा सकते हैं और end पे भी जो है न वो आप लोग इसको जो है न वो कर सकते हैं इसी तरह exam में भी जो है न वो जो जिस question में आपको confusion है तो उस पो उस पे आप flag लगा के और दबारा end पे आप लोग जो है न उसका answer भी देश सक जी next step जो इसमें होता है वो hazard perceptions होता है तो hazard perception में जो exam में total clips आते हैं वो 14 clips होते हैं और हर एक में जो है न वो one one hazard होता है लेकिन एक जो clip होता है उसमें two hazard होते हैं तो जितना जल्दी आप लोग जो है न वो hazard को देखके click करेंगे और उतने जादा ही आपके marks आएंगे तो कोशिश करने है जैसे है आपको hazard नजर आए तो फटा-फट आप लोगों ने इस पे click करना है और ताकि आप लोगों के जाद से ज़्यादा marks है जितना आप लोग लेट के click करेंगे तो आप लोगों को जो है न वो zero marks भी आ सकते हैं और आप लोग अगर बहुत ज़्यादा यानि के बहुत ही ज़्यादा बार click कर देंगे तो वहाँ पे आप लोगों को आगे रोज का निशान नजर आजाएगा कि इस click में आपके zero marks आए हैं आपने जो हैना वो बहुत ज़्यादा रफ़ा इस पे click किया था तो आप लोगों ने ख्यार रखना है कि जैसे ही आपको और hazard perceptions की आप लोगों ने अच्छे से त्यारी करके यहां से तो फिर mock test करने है mock test के बाद अगर आप लोगों के पास time बचता है जैसे मेरे पास time था तो मैंने जो हैना क्योंकि जो exam होता है उसमें थोड़ी सी language जो होती है वो थोड़ी change होती है थोड़ा सा question जो है ना वो य से भी करें तो मैंने भी कोई 5-6 जो है ना वो mock test किये थे गूगल से तो वहां पे थोड़ा सा variations होती है question में तो question को समझ के तो आप लोगों जो इसके answer करने है और इसके बाद जब 3 test पास हो जाता है तो इसके बाद जो है ना वो आप लोग उस पे जो reference number वगरा दिया होता ह 3 test 3 test पे वो लगा के आप लोग practical जो card का यानि के test होता है उसके आप लोग booking करवा सकते हैं तो मुझे अमीद है कि आप लोगों को मेरी video पसंद आई होगी please subscribe and like and share this channel